तो दोस्तो एक बार की बात है, मेरे एक पुराना दोस्त मुझे कॉल करता है और पूछता है कि भाई मुझे अन्नून नंबर से बार बार कॉल जा रहे है तो तो ethical hacking और cyber security में या मुझे इस नंबर की details दे सकता है तो एक बार को तो मुझे ये illegal type की चीज लगी क्योंकि किसी के भी number की details gather करना is not permissible लेकिन अगर वो बंदा है कि scammer है then we can do it तो तब ही मुझे याद आया कि ethical hackers के पास एक solution होता है जिसे बोलते information gathering या OSINT तो basically you can use multiple online directories जिसे true caller ये true people search लेकिन इसके लाबा भी एक option है जो ethical hackers use करते हैं वही मैं आज demonstrate करने वाला हूँ उस tool का नाम है phone infoga ये tool powerful और काफी सही result देता है तो hello guys this is hastan तो आज की वीडियो में ये दिखाने वाला हूँ कि किस तरह से ethical hackers किसी का भी phone number use करके उनका public data gather करते हैं तो उसके लिए मुझे अपनी computer screen पर आना पड़ेगा तो सबसे पहले phone infoga को अपने Linux में setup कर लेते हैं अब Linux को अपने Windows PC में कैसे install करना है इसका मैंने अलड़ी एक article लिख रखा है और एक वीडियो बना रखी है वो आपको i button पर मिल जाएगी और आर्टिकल का link का आपको description में मिल जाएगा तो phone infoga को setup करने के लिए आपको यहाँ पर firefox open कर लेना यहाँ पर आपको search करना है phone infoga जैसे आप enter करोगे तो यहाँ पर github pages में से installation का process आ रहा phone infoga का यहाँ पर आपको simply commands copy करने है और उनको terminal पर paste करते जाना है अभी तो मैं commands को copy करने का आपको suggestion दे रहा हूँ but हमेशा commands copy करके काम नहीं होता आपको command समझने भी पढ़ेंगे और Linux के commands को कैसे use करना है उसके बारे में भी मैंने article लिख रखा है आपको उसका link description में मिल जाएगा यहाँ पर से आपको यह bash वाला command कोपी करना है और इसे अपने terminal पर paste कर देना है तो जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते है installation complete हो चुका है इसके बाद आपको यह second command कोपी करना है यह इसको globally install कर देगा जिससे कि आप सिर्फ एक command को यूज करके phone info को access कर पाऊगे इससे कॉपी करने के बाद इसको भी आप अपने terminal पर paste कर दीजिए और इंटर कर दीजिए जैसे यह आप इंटर करोगे तो यह आप से root password वांगेगा password इंटर करने के बाद यह टूल आपके अब इसका यूज मैंने कैसे किया वह भी देख लेते हैं यहाँ पर टाइप करता हूँ phone info का scan dash n dash and phone number यहाँ पर आप कोई भी country code specify कर सकते हैं मैं यहाँ पर एक यूज कर नमबर लेता हूँ one उसका country code है उसके बाद आपको यहाँ पर कोई भी number पर पेस्ट कर देना है मैं यहाँ पर रैंडम ली नमबर पेस्ट कर दे रहा हूँ five two six eight double zero six eight double zero तो जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कुछी seconds में यह phone numbers की सारी details को scan करके हमारे सामने ले आया यह आपको शोशल मीडिया के लिंक्स देखने को मिल रहा है यह सारी चीजे गूगल डॉक्स हैं और गूगल डॉक्स क्या होता है जिसका mostly use information gathering यह ओसिंड में होता है इसके बारे में भी मैंने एक completely separate वीडियो बना रखा है आपको उसका link icard यह description में मिल जाएगा इसके बाद आपको यहाँ पर results देखने को मिल रहा है results for local raw local but this is not much information राइट तो इसके लिए हम लोग को कुछ API keys वगएरा भी use करनी पड़ेंगी अब API keys को use करने के लिए हम लोग को वापस से firefox पर आ जाना है और यहाँ पर type करना API layer इस website पर आने के बाद जैसे ही आप थोड़ा सा यहाँ पर scroll करोगे तो यहाँ पर all APIs का एक बटन मिलेगा उस पर click करने के बाद आप इनके marketplace पर redirect हो जाओगे फिर यहाँ पर आपको सर्च करना है number verification API फिर यहाँ पर आपको listing में number verification API मिलेगा यहाँ पर आपको view API पर click करना है और इनका free plan लेकर के subscribe कर लेना है मेरा already यहाँ पर login है जैसे ही आप subscribe करोगे तो आप इस landing page पर redirect हो जाओगे और फिर यहाँ से आपको API token को copy कर लेना है उसके बाद आपको वापस से अपने terminal पर आ जाना है और यहाँ type करना है num verify API key equals और यहाँ पर अपनी API key को paste कर देना उसक पर randomly number type किया है उसके बाद आपको यहाँ पर एक और result देखने को मिलेगा results for number 5 और यह सारे link जो आप Google डॉर्किंग के देख रहा हो इसको आप एक सर्च करके और भी detail में information ले सकते हो अब बहुत से लोगों के लिए यह command line interface काफी नहीं होगा तो आप सब के लिए good news है कि यह पी और यहाँ पर कोई भी port number देदेना मैं यहाँ पर देता हूँ 8080 फिर जैसा ही आप enter करोगे फिर एक server open करतेगा आपको वापस अपने chrome यह firefox पर जाना है और यहाँ पर type करना है local host port number जो भी port number आपने specify किया था वो यहाँ पर देदेना फिर जैसा ही आप enter करोगे आपको आपको किसी एक particular phone number के बारे में detail निकान नहीं होगी तो आप यहाँ पर phone number डालिए और इस phone number के बारे में आप detail में information गैदर कर सकते हैं तो यह था phone info का tool अगर आपको ऐसे और tools के बारे में जानना है और अपने front circle में smart बनना है आप मुझे subscribe करें मैं ऐसी ही videos अपने Instagram और YouTube प पोस्ट करता रहता हूं thanks a lot for watching this is Astaan signing off